भ्रामक खबर फैलाई जा रही है कि, कि सर्वे बंद कर दिया जाएगा या फिर ये उसमें बदलाव किया जा सकता है।
नहीं कोई कोई नहीं इस तरह। देखिए कुछ कुछ लोग नहीं चाहते हैं जो लोग अवैध कब्जा किए हुए हैं जो लोग जमीन माफिया हैं वो लोग चाहते हैं कि किसी तरह सर्वे रुक जाए लेकिन गांव के गरीबों को और सभी लोगों को एक डिजिटल फॉर्म पर जमीन का भविष्य तय होगा।
तो अभी आप दिलीप जायसवाल जो कि बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री हैं, उनकी बात सुन रहे थे। इन्होंने स्पष्ट कर दिया कि बिहार में जमीन सर्वेक्षण का काम होगा, क्योंकि इस काम के होने के बाद बिहार में जमीन से जुड़ी हुई समस्या, लड़ाई झगड़े काफ़ी कम हो जाएगा। अब आपको बता दें कि इससे पहले इन्होंने कहा था वंशावली को लेकर, इसके अलावा जिनके पास करंट रसीद नहीं उनको उसको लेकर, इसके अलावा खतियान नहीं है, केवाला नहीं है, इन तमाम बातों पे इन्होंने पहले भी बताया था। हमने इस इसके लिए आपको रिपोर्ट दिखाया भी था। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। और अब जो इनका कहना है और पहले की जो बात इन्होंने कही थी, इसमें फ़र्क ये है, इन्होंने कहा था कि प्रखंड से अधिकारी जाएंगे गांव में और गांव में जाकर किसानों की बात सुनेंगे, उनको क्या दिक्कत हो रही है, क्या परेशानी आ रही है और उसका क्या समाधान किया जाता है, इसके बारे में सोचा जाएगा। लेकिन अब इन्होंने स्पष्ट कर दिया, और स्पष्ट करने के पीछे कारण है कि सोशल मीडिया पे कई तरह की अफवाह फैलाई जा रही थी कि ये सर्वे का काम रोक दिया जाएगा, अब नहीं किया जाएगा, तरह तरह की बातें फैलाई जा रही थी। तो इन्होंने स्पष्ट कर दिया कि सर्वे का काम होगा, ये बेहतर काम है और बहुत बेहतर चल रहा है। हाँ, कोई बड़ा बदलाव होता है तो छोटी मोटी परेशानियां आती है, उसे तो झेलना पड़ेगा, क्योंकि ये बड़ा बदलाव है, बहुत सारी समस्याओं का समाधान होने वाला है। आपके दादा परदादा के नाम पे जो ज़मीन है, जो आपके जो जिसे गोतिया कहा जाता है, ये इस समस्या का समाधान नहीं कर पा रहे थे, इस समस्या का समाधान करने सरकार आई है। थोड़ा बहुत बदलाव होगा, परेशानियां होगी, तो ये सब आपको झेलना पड़ेगा, लेकिन सर्वेक्षण का काम होगा तो होगा। फिलहाल कोई रोक रुकावट की कोई बात नहीं है, सर्वेक्षण का काम होना ही है। लेकिन एक और खबर हम आपको इसमें जोड़ते हुए बता दें कि बिहार में समस्तीपुर एक जिला है जहाँ की मोहनपुर प्रखंड के कुछ समाज सेवी हैं जिनका नाम है उमेश राय, और ये प्रखंड परिसर में आमरण अनशन शुरू किया है। इनकी मांग क्या है और इनकी जो मांग है वो किसानों की मांग है या क्या है, ये आप खुद सुन लिए और सुन लीजिए और समझ लीजिए। इनका मांग है कि जो सर्वेक्षण का काम बिहार में करवाया जा रहा है, ये पुराने नक्शा नक्शा और खतियान के हिसाब से करवाया जाए। जो नया नक्शा और खतियान बनाया गया है, ये सही नहीं है। इसमें कई सारी कमियाँ हैं, कई सारी विसंगतियाँ हैं। इसीलिए जो पुराना नक्शा है सरकार के पास, जो पुराना खतियान है, उसके हिसाब से सर्वे का काम शुरू कराया जाए। इसके अलावा इन्होंने एक और बहुत बड़ी बात कही है, वो सचमुच हम समझते हैं कि लगभग पंचानवे परसेंट गाँव की ये समस्या है। अगर गाँव में कहीं ज़मीन की मापी करना हो तो गाँव का एक सीमा सेट होता है कि इस गाँव का ये सीमा है, पत्थर गड़ा होता है या कोई निशानी दिया होता है, हुआ होता है, वहाँ से नापी स्टार्ट किया जाता है और इसके बाद पूरे गाँव का बिल्कुल सही सही मापी निकल जाता है कि यहाँ से यहाँ किसका ज़मीन है, इसके बाद किसका ज़मीन है। लेकिन अगर वो निशान न है, गाँव में नहीं है, तो फिर मापी कैसे सही हो सकता है? तो इन्होंने कहा है कि जो गाँव का जो सीमा होता है, सीमा रेखा, उसकी जाँच करके उसको ठीक, उसे ठीक किया जाए। और हम समझते हैं कि ये कई गाँव में ये समस्या है और ये ठीक करने से बहुत सारी समस्याओं का समाधान होगा, तो ये ज़रूरी है। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि नया जमाबंदी व नया रजिस्टर तैयार किया जाए, तो ये तो होगा ही, लेकिन उन्होंने आगे यह भी कहा है कि भू सर्वेक्षण में पुराना नक्शा खतियान से टेबल सर्वे कराने से संबंधित इनकी मांगे हैं। जो ये आठ सूत्री मांग किए हैं जिसमें ये सारी चीज़ें शामिल है, जिसमें बहुत सारी बातें ऐसी है जो कई गांवों के लिए ये समस्या है। और आप समझिए ना कि अगर किसी गांव का सीमा रेखा का पता नहीं है तो आप ज़मीन का मापी सही कैसे करेंगे? ये तो बहुत ज़रूरी है। कई गांव ऐसे हैं जहां का जी सीमा रेखा कहाँ है ये पता ही नहीं है, बस कहीं से भी लोग उठते हैं और नापी करके बस ये निकाल लेते कि यहाँ से यहाँ फलने का, यहाँ से यहाँ फलने का ज़मीन है। तो ये समस्या वाकई है। अब बात करते हैं जो लोगों को सबसे ज़्यादा डर और समस्या सामने आ रहा है। डर ये है कि जो लोग के पास कंप्लीट पेपर नहीं है, क्या उनका ज़मीन सरकार कब्जा कर लेगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। सरकार किसी का कोई ज़मीन कब्जा नहीं करने जा रही है। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है फिर भी आप कंप्लेन कीजिए, अगर आपके कब्जे में वो ज़मीन है तो। और इसके बाद आपको मौका दिया जाएगा, ऑप्शन दिया जाएगा कि आप अब उस ज़मीन का जो आपने दावा किया है उसका पेपर दिखाइए, लेकिन आपके पास पेपर होना चाहिए। किस तरह का पेपर, चाहे वो खतियान हो, केवाला हो या फिर डिमांड रसीद हो, जो भी हो आपके पास कुछ न कुछ तो होना चाहिए ताकि ये साबित हो, ये सिद्ध हो कि जो ज़मीन आपके कब्जे में है वो आपका ही है, आपका दादा परदादा का है, आपका खरीदा हुआ है, किसी ने दान दिया है या जैसे भी जो भी स्रोत है आपके पास वो ज़मीन आने का, वो स्रोत आपको दिखाना ही पड़ेगा और ये ज़रूरी है, वरना ये पता कैसे चलेगा। ऐसे तो कोई भी किसी के ज़मीन पे का दावा कर देगा जो कब्जा करके बैठा है दस पंद्रह वर्षों से, पचासों वर्षों से और गरीब को सता रहा है, ऐसे जो भूमाफिया हैं वो दावा कर देगा और इसके बाद वो ज़मीन उसी का उसी का रह जाएगा। तो दावा करने से सिर्फ नहीं होगा, आपको ये दिखाना होगा कि वो ज़मीन के मालिक आप हैं, आपके पास ये पेपर कंप्लीट है। इसके अलावा जो एक और समस्या आ रही है, हालांकि ये समस्या सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि जितना हिस्सा बेटे का है, बाप दादा के संपत्ति में जितना हिस्सा बेटा का है उतना ही हिस्सा बेटी का भी है। लेकिन लोगों के अंदर ये डर है कि अगर बेटी को, बुआ को बुलाएंगे इस काम के लिए और वो सिग्नेचर करने से मना कर दे कि नहीं हमें भी हिस्सा चाहिए तो क्या होगा। तो कहा यह जा रहा है, अगर आप बिहार की बात करें तो बिहार में ऐसी कोई बेटी कोई बहू नहीं होगी जो ये चाहेगी कि अपने मायके में हिस्सा ले। सबसे बड़ी बात ये है। लेकिन जिसका विवाद चल रहा हो वो बात अलग हो सकता है, या फिर कई सारे ऐसे भी हमने मामले देखे और सुने हैं कि किसी भाई ने कहीं ज़मीन खरीदा हो और बहन की नज़र उस पर है तो वहाँ पे ये विवाद हो सकता है। जो पप्पू यादव, प्रशांत किशोर जो आवाज़ उठा रहे हैं ना, ये मसला कि भाई बहन में झगड़ा लगा रहे हैं नीतीश कुमार, वो यही बात है। लेकिन सच्चाई ये है कि ऐसा मामला बहुत ही कम आएगा और वही मामला आएगा जो भाई बहन में विवाद है, वरना ऐसा मामला आएगा नहीं। लेकिन फिर भी कहा यह जा रहा है कि आपको वंशावली में नाम दर्शाना ही होगा, वरना आगे चलकर आपको दिक्कत हो सकता है। अब इसके लिए फिलहाल ऑप्शन यही है कि आपको नाम दिखाना होगा वंशावली में, वरना आपका वंशावली शायद वेरीफाई हो जाए लेकिन बाद में आपको दिक्कत हो सकता है। तो आप नाम दें और बाद में आपको ये क्लियरिफिकेशन देना है, आपको एनओसी देना है कि बहन या बुआ हिस्सा लेना नहीं चाहती है, लेकिन फ़िलहाल देना ही बेहतर होगा। इसके अलावा एक और मसला है कि रसीद करंट नहीं है, तो भाई कोई भी रसीद है चलेगा, बस आपके पास रसीद होना चाहिए। और इसके बाद आप उस उसमें गलत है तो उसे सुधारवार सुधरवा लें। इसके अलावे उसमें कुछ चीज़ें छूट गई है या कुछ गलत है जो भी है उसे आप ठीक करवा लें। और इसके लिए जल्दीबाजी नहीं करना है। ऐसा ना हो कि आप जल्दीबाजी में कुछ पैसे देकर ये मामला सेट कर लें और आनन फानन में कुछ गलत कदम उठा लें, ऐसा कुछ नहीं करना है। आपके पास पर्याप्त वक्त होगा और इसके बाद ही आप के पास अगर ये नहीं आप दे पाएंगे तो फिर कोई कार्रवाई हो सकती है। लेकिन अभी आपके पास ऑप्शन ये है कि पुराना जो भी आपके पास रसीद है उसके आधार पर भी आप क्लेम कर सकते हैं और आपका ज़मीन कहीं नहीं जाएगा। इसके अलावे एक और समस्या जो आ रही है कि खतियान और केवाला कहीं खो गया या फिर किसी दूसरे परिवार के पास है, वो नाम नहीं ले रहा है या बाहर रहता है, आना नहीं चाहता है और वो अपना हिस्सा बेच चुका है। एक और समस्या ये है कि अगर दो भाई है, चार भाई है, जितनी भाई है और बाप दादा मौखिक रूप से बंटवारा कर दिए, अब इसके बाद अपने हिस्से का वो ज़मीन बेचकर कहीं बाहर चला गया, तो उसका क्या होगा, कैसे होगा? तो केवाला नहीं है, खतियान नहीं है, तो इस इसके लिए आपके पास वक्त दिया जाएगा। लेकिन अगर आपके पास मौखिक बंटवारा करके किसी भाई के बांटने का खबर है, बांटने का मामला है, तो इसके बारे में सरकार के पास फिलहाल इस तरह की कोई जानकारी नहीं है। इसीलिए इसका क्या सोल्यूशन आएगा ये हम आपको अगले अपडेट में आएंगे, क्योंकि हर दिन कुछ न कुछ नया अपडेट आ रहा है सरकार की तरफ से जो हम आपको रूबरू करवा रहे हैं। तो इस मसले पे क्या समाधान है ये जब अपडेट आएगा तो हम आपको बताएंगे। और रिपोर्ट अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.